धड़ाम की आवाज़ के बाद कुछ पल की शांति और फिर उसके बाद जोर से रोने की आवाज़ आई। देवेंद्र ने देविका को आवाज़ लगाई, देखना देवी, यह किसके गिरने की आवाज़ है? तभी रोने की आवाज़ और अधिक तेज हो गई। देख देवी, कहीं शुभ तो नहीं रो रहा है, लगता है गिर गया है, कहाँ है शुभ? देविका तुरंत भागी। चार वर्ष का शुभ देवेंद्र और देविका का प्यारा पोता बाथरूम में फिसलकर गिर गया था। रोते पौत्र को गोद में उठाकर देविका चुप कराने लगी। बेटे बाथरूम में धीरे धीरे जाते हैं, आप तो तेजी से भागते हुए गए होंगे, तभी फिसल कर गिर गए। कोई बात नहीं, कहीं चोट तो नहीं आई? मेरा बहादुर बेटा, कपड़े गीले हो गए हैं, इनको जल्दी से बदलो, नहीं तो जुकाम लग जाएगा। दादी की गोद में दादी के प्यार के बाद शुभ तो चुप हो गया। फिर धीरे धीरे से गोद से उतरकर बहुत धीरे बाथरूम की ओर जाने लगा। शुभ, इतना धीरे धीरे क्यों चल रहे हो, क्या दर्द हो रहा है? नहीं दादी, आपने कहा ना बाथरूम धीरे धीरे जाते हैं, इसलिए बहुत जल्दी भूल जाती हैं आप, अभी तो आपने कहा था ना। नन्हे पौत्र की शैतानी भरी बातें सुनकर देविका हंसने लगी। दादी हंस क्यों रही हो? बड़ी दादी की पिटाई करो, उसने मेरे बा, बात को बाथरूम में गिराया है। बड़ी दादी के बारे में ऐसा नहीं बोलते हैं। क्यों नहीं बोलते? अभी अभी ममता बाथरूम सुखा कर गई, बड़ी दादी ने आगे बैठकर सुसु किया, बाथरूम का दरवाजा भी बंद नहीं करती, खुले बाथरूम में बैठकर सुसु करती है, मैं भी नहीं बैठती है। बड़ी दादी सुसु करके निकली, मैं बाथरूम में सुसु पर फिसल गया। नन्हे शुभ के मुंह से सच्ची बात सुनकर देविका सन्न रह गई। यह सोचकर कांप गई कि कहीं घर में महाभारत ना छिड़ जाए। अगर बड़ी दादी अर्थात देवेंद्र की माँ और देविका की सास ने शुभ की बातें सुन ली तो शत प्रतिशत घर में तीसरा विश्व युद्ध तो किसी भी क्षण छिड़ सकता है। देवेंद्र भी तब तक वहीं पहुंच गया। क्या हुआ, शुभ गिर गया? बहादुर बच्चे रोते नहीं हैं। देवेंद्र ने शुभ को अपनी गोद में लिया और कमरे की तरफ प्रस्थान करने ही वाला था कि जिस बात की आशंका देविका को थी वही हो गई। बड़ी दादी ने शुभ की बात सुन ली, जो अभी ड्राइंग रूम में बैठी थी, और वहीं से तेज स्वर में बोली, देखो देखो कैसा जमाना आ गया, छोटा अभी छटांग भर का है नहीं, मेरे पर इल्जाम लगा रहा है, मैंने कब तेरे को धक्का दिया। इतना सुनकर शुभ रोते हुए बोला, आपने छूछू किया और छूछू पर फिसल गया, कहकर और तेज स्वर में रोने लगा। हाँ हाँ, चीख चीख कर सच्चा बन, सुसु बाथरूम में नहीं करूंगी तो क्या तेरे मुंह में करूंगी? बड़ी दादी ने रौब से कहा। यह सुनकर देवेंद्र और देविका सन्न रह गए कि माँ आखिर क्या और क्यों शुभ को बोल रही है। वे दोनों जानते थे कि माँ और बुजुर्गों की तरह इंग्लिश पॉट का इस्तेमाल नहीं करती और शुशु पॉट के बाहर ही करती है, लेकिन छोटे शुभ ने पलटवार किया, चूचू पॉट में करते हैं, बड़ा आया पॉट वाला, बाथरूम में किया है, कौन सा तेरे मुंह में कर दिया जो रोए जा रहा है, चुप कर छटांग। माँ क्या बोले जा रही हो, शुभ छोटा बच्चा है, बहस करने की कोई जरूरत नहीं, आप चुप करो। देवेंद्र ने माँ को समझाते हुए कहा, मैं भी आपके मुंह में चूचू करूंगा तब आपको पता चलेगा मुंह में कैसे चूचू करते हैं। शुभ बोल पड़ा, देख पिद्दी की हरकतें, कैसे मुझ बुड्ढी से लड़ सकता है, और सिखाओ बच्चों को बड़ों की बेइज्जती कैसे करते हैं।
माँ के लड़ाके तेवर देखकर देविका शुभ के साथ में कमरे में चली गई। देवेंद्र ने माँ को कहा, देखो देखो, हमने शुभ को कुछ नहीं सिखाया, आप शांति रखो। आपने गलत शुरुआत की तो शुभ भी चुप नहीं रहा। आपको मालूम है वह बहुत बातूनी है, हमसे भी सारा दिन प्रश्न पूछता रहता है। आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था। हम बड़े तो किसी बात पर चुप रह जाएंगे, पर बच्चे बच्चे तो कभी नहीं चुप रहते, उल्टा कुछ ना कुछ जरूर बोलते हैं। बच्चों को सही बात समझाकर चुप कर सकते हैं। यदि गलत बात पर बच्चों से बहस करेंगे तो हम खुद बच्चों को गलत संस्कार देंगे। जैसा हम बोलेंगे वैसा ही तो बच्चे सीखेंगे, बोलेंगे और जवाब देंगे। आखिर हमें देखकर ही तो बच्चे बड़े होते हैं। बच्चों को नकल करने की आदत होती है, तभी हम उन्हें नकलची बंदर कहते हैं। आपने जो कहा है वैसा ही उसने उल्टा जवाब दिया। अरे तू एक पिद्दी को संभाल नहीं सकता? मैंने पांच बच्चों को पैदा किया, पाल पोस कर बड़ा किया। कह तो ऐसा रहे जैसे तुम पांचों बच्चे नहीं थे, बड़े पैदा हुए थे। पांच भाई बहन तो हैं, लेकिन बनती किसी की भी नहीं। तुम जैसा बहस करते हो वैसा हम आपस में करते हैं। तो तू कहना क्या चाहता है, मैं गलत हूँ तुम सही हो? मैं आज की बात करता हूँ, आज तो आपने गलत बात की है। माँ तम तमा गई। अब तू मुझे सिखाएगा मैं क्या बात करूँ? उसको सिखाएगा जिसने पाल पोस कर बड़ा किया। आज तू दादा बन गया तो यह मतलब नहीं कि मेरा भी दादा बन गया। तेरी माँ रहूंगी, बात करता है, अपनी माँ की बेइज्जती करता है। और कहते हुए माँ घर के बाहर मेन गेट पर बैठ गई और बैठकर शोर मचाने लगी। क्या जमाना आ गया है, अब मुझे दो चार साल के बच्चों से सीखना पड़ेगा किससे क्या बात करूं। मेरा बेटा कहता है मैं गलत हूँ। माँ अर्थात बड़ी दादी के विलाप से गली की सफाई कर्मचारी दो चार राहगीर और पड़ोसी जमा हो गए। उन्होंने तो केवल तमाशा देखना था, हाँ में हाँ मिलाते गए। घर के गेट पर शोरगुल सुनकर देवेंद्र ने बाहर आकर तमाशाबीनों को हटने को कहा। जवाब में एक आदमी ने कमेंट कस दिया, बूढ़ी माँ को तंग करते हो, माफी मांगकर इज्जत से घर ले जाओ, वरना एक फोन घुमाने की देर है, दर्जनों टीवी न्यूज़ चैनल वाले इकट्ठे हो जाएंगे मिस्टर, जेल की हवा खानी पड़ सकती है। इतना सुनकर देवेंद्र का माथा ठनका। सब तमाशबीनों से हाथ जोड़कर माफी मांगी और माँ को मनाने में जुट गए। माफी मांगता देख माँ के तेवर और तीखे हो गए। माँ कभी गलत नहीं होती, समझ ले। काफी नानुकुर के बाद माँ घर के अंदर गई और तमाशबीनों की भीड़ छट गई। देवेंद्र एक हारे हुए जुआरी की तरह चुपचाप कमरे में आया जहां देविका रो रही थी। नन्ना शुभ भौचक्का सा देविका की गोद में सहमा सा गुमसुम चिपका था। गंभीर वातावरण को बदलने के लिए टीवी ऑन कर कार्टून चैनल लगाकर शुभ को अपनी गोद में लिया। शुभ उदास क्यों हो, देखो आपका प्यारा मनपसंद कार्टून चैनल। देवेंद्र ने नन्हे शुभ के गाल पर एक प्यार सा प्यारा सा चुम्बन लेकर कहा, दादा बड़ी दादी मेन गेट पर बैठकर लड़ाई क्यों कर रही थी? आप इसको भूल जाओ और कार्टून चैनल देखो। देवेंद्र ने शुभ को बहलाने की कोशिश की, लेकिन उसने फिर प्रश्न किया, बताओ ना दादा, बड़ी दादी क्यों लड़ाई कर रही थी, बाहर लोग क्या कह रहे थे? नन्हे शुभ की भोली बातें सुनकर देविका ने कहा, आप जितना यत्न कर लें, एक छोटे बच्चे को बहला नहीं सकते और माँ की गलत बात पर पर्दा क्यों डाल रहे हैं?
बात पर्दे की नहीं है, घर में शांति रखने की है। लड़ाई झगड़े से बच्चों के नाजुक मस्तिष्क पर गलत असर पड़ता है। तो क्या घर की सारी शांति का जिम्मा आपने ले रखा है? माँ का कुछ दायित्व नहीं है शांति बनाने में? एक छोटे नन्हे से बालक से ऐसे लड़ रही थी जैसे कोई हम उम्र हो। बच्चे की सही बात भी नहीं मान रही थी। लड़कर कोई मान मर्यादा बढ़ गई क्या? छोटे बच्चे को दुश्मन समझकर लड़ रही थी। क्यों आप हमेशा माँ से दब जाते हैं? आपके दूसरे भाई बहन जमकर उल्टे जवाब देते हैं। माँ की हिम्मत नहीं होती किसी से बहस करने की। भिग्गी बिल्ली की तरह उनके घर पर चुपचाप पड़ी रहती हैं और सारी भड़ास यहीं आप पर उतारती हैं। सारी उम्र माँ की बातों को सोया, अब छोटे बच्चों पर माँ की भड़ास नहीं सह सकूंगी। क्यों नहीं बोलते माँ को? दादा दादा भीगी बिल्ली क्या होता है? बड़ी दादी बिल्ली क्यों बन जाती है, बताओ दादा। बेटा भीगी बिल्ली एक मुहावरा है। मुहावरा क्या होता है? शुभ ने फिर से प्रश्न किया। दादा पोता थोड़ी देर तक कार्टून चैनल देखते हुए बातें करते रहे। थोड़ी देर बाद शुभ को नींद आ गई तो देवेंद्र और देविका का वार्तालाप फिर शुरू हो गया। आप माँ को समझाते क्यों नहीं? बच्चों से बहस जिद उचित है तो नहीं? तेरी बातें उचित हैं, समझाता भी बहुत हूँ, लेकिन बुढ़ापे में हर व्यक्ति समझने पर अपनी तौहीन मानता है। जब पूरी उम्र बच्चों पर अपनी मर्जी चलाई तो बच्चों की सही बात भी अखरती है, इसलिए हर घर में झगड़े होते हैं जिससे मैं कतराता हूँ। आज भी माँ को समझाने की पूरी कोशिश की, लेकिन समझाने की बजाय गली में तमाशा खड़ा कर दिया, जिस कारण बिना किसी बात के तमाशबीनों से माफ़ी मांगनी पड़ी। सब आपकी कमजोरी है, माँ को कुछ नहीं बोलते। हम अपने बच्चों पर खुद अपने व्यवहार को विरासत में देते हैं। जैसा हमारा व्यवहार, आदतें होती हैं, बच्चे उसी का अनुसरण करते हैं। मैंने हमेशा कोशिश की है कि खुद अच्छा व्यवहार करूं ताकि हक से बच्चों को कह सकूं कि वे भी अच्छी आदतें अपनाएं। अपने बच्चों को देख लो, प्रथम को कोई बुरी आदत नहीं है। बहू प्रतिमा को देखो, तुम्हारा कितना मान सम्मान करती है। वह बहू कम और बेटी अधिक है। हम बच्चों का ध्यान और ख्याल रखेंगे तो उससे अधिक तो वो हमारा ध्यान और ख्याल रखेंगे। अब तुम खुद अपने बच्चों की तुलना मेरे भाई बहनों के बच्चों से कर सकती हो। माँ बाप को गाली निकाल कर बात करते हैं क्योंकि खुद मेरे भाई बहनों का उग्र स्वभाव है। विरासत में बच्चों को वही स्वभाव मिला। जब बच्चे छोटे होते हैं उनके गाली निकालने झगड़ने पर हम खुश होते हैं कि देखो पिट के नहीं आया, दूसरे बच्चों को पीट कर आया। बुनियाद बचपन में ही पड़ जाती है। बड़े होकर झुकना, समझौता करना शान शौकत के खिलाफ हो जाता है। मैं मानता हूँ कि माँ का स्वभाव उग्र है जो गलत है। आज जो शुभ के साथ किया और मेन गेट पर बैठकर तमाशा किया बिल्कुल गलत है। यदि माँ सिर्फ एक शब्द बोल देती कि शुभ आगे से ख्याल रखूंगी तो एक पल में बात समाप्त हो जाती और बच्चा भी खुश हो जाता। अच्छे संस्कारों के बीज पनपते।
बुजुर्ग अपनी हट नहीं छोड़ते कि बच्चों से नीचे हो जाएंगे और अपने बच्चों से तालमेल ही बड़प्पन की निशानी है। इसी कारण अपना बेटा प्रथम कोई भी कार्य करने से पहले हमारे से सलाह लेता है और हम अपने अनुभवों के अनुसार उसका मार्गदर्शन करते हैं, जबकि माँ को कुछ भी नहीं बताता, क्योंकि उसकी आदत मीन मेख निकालने की है कि मेरे से पूछ के कोई काम करते हो, अब क्यों पूछ रहे हो, इसलिए ना बताने पर ही भलाई है। दुनियादारी बड़ी कठिन है, जो भी कर लो कोई खुश नहीं होता। तो हमने किसी से क्या करना है, अपने घर में शांति रहे, बस यही चाहा है। देविका ने कहा, इसी बात की तो कोशिश करता हूँ, एक कोशिश और करो। माँ को कहो कम से कम नन्ही जान शुभ को तो बख्श दो, उससे बहस ना किया करे। क्या कसूर है शुभ का जो अपनी भड़ास आज बच्चे पर निकाली है। देविका, तेरे सामने ही तो बात बहुत शांति के साथ की थी, लेकिन खुद तुमने देखा कि गली में तमाशबीन एकत्रित कर लिए और मैं ऐसा मजबूर हुआ कि बिना गलती के माफ़ी मांगनी पड़ी। और मांग भी कह सकते हो, खाना। शुभ को भी भूख लगी होगी, कुछ बना दे, शांति के साथ भोजन कर। मातोश्री से भी पूछ लो, नहीं तो फिर शुरू हो जाएंगी कि बहू सास को भूखा रखती है। किसी दिन टीवी चैनल वाले को बुला लिया तो मुसीबत हो जाएगी। ठीक कहती हो देविका, मैं तो हमेशा ही ठीक कहती हूँ, लेकिन सुनता कौन है? मैं तो सुनता हूँ। कहाँ सुनते हो, एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल देते हो। सफल गृहस्थी के लिए सब कुछ करना पड़ता है। भारत में शरीफ पत्नियां होती हैं, अगर अमेरिका यूरोप होता तो कब का तलाक हो जाता। सास की कोई नहीं सुनता, सब अलग अलग रहते हैं। मैं कभी अमेरिका यूरोप तो नहीं गया, लेकिन सुना है वहाँ गृहस्थी नाम की कोई चीज़ ही नहीं होती। छोटी सी बात पर तलाक हो जाते हैं। अखबार में पढ़ा कि एक बार तो शादी के कुछ घंटों बाद ही तलाक हो गया। भारत में खाना खाना है तुमको या यूरोप में जाना है? अब हम तो भारत में ही रहकर खुश है। जीवन के उतार चढ़ाव गृहस्थी के झमेले में ही खुश है। देविका ने खाना परोसते हुए पूछा, ऐसी गृहस्थी में कब तक? अंतिम सांस तक। यही दुनिया है और गृहस्थी का सुख है, आनंद है। मिलजुल कर जिंदगी के उतार चढ़ाव सहना और जीना ही तो गृहस्थी की सफल कुंजी है, जिसका परम आनंद और सुख केवल गृहस्थ इंसान ही प्राप्त करता है। जो डर कर भाग जाता है शायद साधु बनता है, जो निडरता से सामना करता है वही सच्चा गृहस्थ हो, इंसान होता है। देवेंद्र और देविका खाना खाते हुए बातें कर रहे थे, तभी शुभ की नींद खुली और भोलेपन से पूछा, दादा बड़ी दादी क्यों लड़ाई कर रही थी? आप नहीं कर रही, वे तो खाना खा रही हैं, आप भी खाओ। कौन सी सब्जी बनाई है? शुभ ने देविका की गोद में बैठते हुए पूछा। आपकी मनपसंद गाजर मटर। शुभ देविका के हाथों खाना खा रहा था और देविका मनी मन में सोच रही थी कि मासूम बच्चों को भी बहलाया नहीं जा सकता। नींद से जागने के बाद भी सबसे पहले बड़ी दादी की लड़ाई के बारे में पूछा और बड़ी दादी है कि बुजुर्ग हट के कारण एक बार भी कोप भवन से बाहर आकर नहीं पूछा कि नन्हे बालक शुभ ने कुछ खाया है या नहीं। आखिर यह बुजुर्गों की बेकार हट कब समाप्त होगी?